जय हिंद, जय शिक्षक साथियों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। readingcampaign जिसकी शुरुआत जनवरी में की गई थी और अप्रैल तक इसे चलना है। चौदह हफ्तों का प्रोग्राम था, लेकिन शायद अब ये कुछ हफ्तों के लिए और बढ़ा दिया गया है और इसी क्रम में पंद्रहवें हफ्ते की कार्य योजना हमको भेजी गई है, वो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ। तो जल्दी से गतिविधियाँ देख लेते हैं। और उससे पहले यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले उसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें। चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। readingcampaign के अंतर्गत 11 से 16 अप्रैल 2022 तक जो गतिविधियाँ विभाग द्वारा भेजी गई हैं वो इस प्रकार है। इसमें सबसे पहले तो वही है कि जो पुरानी गतिविधियाँ हैं उनको दोहराना है और बाहर से आमंत्रित अतिथि भी आपके साथ मिलकर कहानी सुनाएंगे, ये नई बात जोड़ी गई है। संकल्प वही है, नया संकल्प फिर से ठाने, आओ पढ़कर दुनिया को जाने। baal vatika के बच्चों के लिए जो कहानी है सोमवार को है सुनो कहानी आम और कोयल। मंगलवार को सुनो कहानी बिन आहट सुने पिप्पू। बुधवार को सुनो कहानी मेढक यात्रा। गुरुवार को सुनो कहानी विमला का केक इतना मुलायम कैसे। शुक्रवार को ऑडियो गेम चैती का स्वेटर। शनिवार को सुनो कहानी आग आग आग। कक्षा एक और दो के बच्चों के लिए जो गतिविधियां हैं, सोमवार को है पढ़ो कहानी my cat. मंगलवार को सुनो कहानी कौन चलाता है चालक रहित कार। बुधवार को सुनो कहानी मैं ऐसी ही हूँ। गुरुवार को सुनो कहानी गोल क्यों होते हैं बुलबुले। शुक्रवार को पढ़ो कहानी स्लॉथ का तोहफा और शनिवार को पढ़ो कहानी नीलम्बरा और पूर्णिमा की रात। इसके बाद कक्षा तीन चार पाँच के लिए जो गतिविधियां हैं वो है सोमवार को पढ़ो कहानी अंजन, मंगलवार को पढ़ो कहानी गोनु झा की भैंस, बुधवार को पढ़ो कहानी विराट की पारी, गुरुवार को पढ़ो कहानी मैना ने सूरज को कैसे खाया, शुक्रवार को पढ़ो कहानी मरियल भूत और शनिवार को पढ़ो कहानी हमारा पुस्तकालय। कक्षा छः सात आठ के लिए जो गतिविधियां इस बार दी गई हैं उसमें है सोमवार को पढ़ो कहानी बबूल का पेड़, मंगलवार को पढ़ो कहानी खुश खुश मुर्गियां, बुधवार को पढ़ो कहानी नई सुबह, गुरुवार को पढ़ो कहानी अल्लाह मियांका घोड़ा, शुक्रवार को पढ़ो कहानी फुलिया और मुनिया, शनिवार को पढ़ो कहानी ये मुँह और मसूर की दाल। इसके बाद जो गतिविधियां हैं उसमें है पठन कार्यशाला का आयोजन। इस सप्ताह शिक्षक, बच्चे एवं समुदाय के लोग मिलकर पठन कार्यशाला का आयोजन करें। इस कार्यशाला में दो तीन विशिष्ट अतिथियों को आमंत्रित करें जो कोई कहानी मज़ेदार तरीके से बच्चों को सुनाएं।
व्यक्ति कोई भी हो सकता है, समुदाय से या शिक्षा विभाग से या पंचायत से। पठन कार्यशाला की अन्य गतिविधियाँ बच्चे एवं शिक्षक मिलकर स्वयं तय करें। सभी बच्चे एवं शिक्षक अपनी अपनी पसंद की कोई कहानी, कविता, अन्य पठन सामग्री चुनें और सभी के समक्ष मज़ेदार तरीके से प्रस्तुत करें। उदाहरण के लिए पठन कार्यशाला से जुड़ी कुछ प्रमुख गतिविधियाँ हैं। पहला है कहानियों का प्रस्तुतिकरण मौखिक, लिखित या चित्रात्मक या कठपुतली के माध्यम से। कविताओं का प्रस्तुतिकरण हाव भाव एवं लयबद्ध तरीके से, नाटक मंचन, पुस्तक पठन, मुखरवाचन एवं स्वतंत्र पठन, अपनी भाषा में कहानियाँ सुनाना, दो तीन बच्चों द्वारा मिलकर कहानियाँ सुनाना, अलग अलग पात्रों की आवाज़ों में कहानियाँ सुनाना, किसी कहानी या किस्से को गा गा कर सुनाना। विशेष में है कि कहानी को कविता में बदलना। यहाँ पर उन्होंने कुछ एग्ज़ाम्पल भी दिए हैं, जैसे गरुम गरुम सब पूछते इतना भारी सामान कैसे उठाता हूँ मैं, अरे लोहे से बना मजबूत शरीर जो है मेरा, मेरे पीछे देखो नंबर प्लेट दिखी, उसी से तो सब मुझे पहचानते हैं। बंटी भाई मुझे चलाते हैं और प्यार से धन्नो बुलाते हैं। घी ब्रेक लगा, हम रास्ते में रुक रुक कर जाते हैं, जहाँ भी रुके सब मेरा लाल रंग और उस पर बने चित्र और मेरे माथे पर लटके नींबू मिर्ची को देखते ही रह जाते हैं। मैं तो ज़्यादातर सड़क पर ही रहता हूँ, कभी शहरों में, कभी गाँव में, कभी पहाड़ों में, तो कभी खेत खलियानों के पास। भुर्र, कितना मज़ा आता है तेज़ दौड़ने में। लो, यह तो मैं बताना ही भूल गया कि मैं हूँ कौन। पौ पौ, मैं तो हूँ एक truck. Okay, tata, bye bye, फिर मिलेंगे। तो इस कहानी को कविता में बदलना है, ये एक विशेष गतिविधि है। इस सप्ताह में विशेष गतिविधि में बच्चे दी गई अथवा अपनी पाठ्य पुस्तक से कोई भी कहानी चुन सकते हैं और उसकी कविता बना सकते हैं। अगर कहानियों को कविताओं में बदलने में परेशानी हो तो अपने टीचर की हेल्प लें। दूसरी विशेष गतिविधि है कि कविता को कहानी में बदलना। यह एग्जाम्पल दिया है उन्होंने। काला कौवा काला होता, रंग अपना वह कभी न खोता, घिसता है बस चोंच डाल पर, मुंह अपना वह कभी न धोता, खाता है वह कीड़े मकोड़े, मालपुआ भी मिले जो न्योता, दिन भर करता हेरा फेरी, लौट शाम को पेड़ पर सोता। और एक दूसरी कविता भी दी है उन्होंने, पापा की मूछ। पापा मेरे थानेदार, मूछ उनकी शानदार, घर पर आया पप्पू नाई, हड़बड़ी में मूछ उड़ाई, मूछ बिना पापा का चेहरा लगता जैसे चांद सुनहरा, शीशा देख पापा कतराए, कैसी शक्ल बनी ये हाय, झटपट लंबी छड़ी उठाई, अब नाई की शामत आई। तो ये कविता इन्होंने दी है एग्जाम्पल के तौर पर। आप अपनी पाठ्य पुस्तक से भी कोई कविता चुन सकते हैं और उसको कहानी में बदलें। अगर कविताओं को कहानियों में बदलने में परेशानी हो तो टीचर की हेल्प लें।
और विशेष गतिविधि है, पढ़ो और अभिनय करो। बच्चों को छोटे समूहों में कार्य दें, उनको पढ़ने के लिए छोटे छोटे नाटक दें। पढ़ने के उपरांत वे आपस में मिलकर पढ़े गए नाटक का अभिनय प्रस्तुत करें। पिछले सप्ताह में बच्चों ने पुस्तकालय जाकर जो भी पुस्तक पढ़ी हो, उनके बारे में कुछ वो वाक्य बताएँ। इस सप्ताह भी बच्चे पुस्तकालय का भ्रमण करें, वहाँ से कोई मनपसंद पुस्तक लें, उसे पढ़ें। अगले दिन कक्षा में पढ़ी गई पुस्तक के बारे में कुछ मज़ेदार बातें सबको बताएँ। readingcampaign गतिविधियाँ जो भी भेजी गई हैं, उनका संग्रह भी करना है और डॉक्यूमेंटेशन करना है। सप्ताहवार बच्चों द्वारा विकसित की गई चित्रकथाएँ, कविताएँ, कहानियाँ, पहेलियाँ, लोकगीत का संग्रह करना है। बच्चों द्वारा की गई गतिविधियों के फोटोग्राफ इकट्ठे करने हैं। कुछ बच्चों के केस स्टडीज़ का संग्रह करना है। इसके अलावा जो विशेष गतिविधियाँ विद्यालय या समुदाय में किए हों, जैसे विभिन्न प्रकार के पुस्तकालयों का विकास एवं संचालन, रैली, इनका डॉक्यूमेंटेशन करना है। इसके बाद अभिभावक द्वारा बच्चों के साथ जो गतिविधियाँ की जानी हैं, उनमें देख लेते हैं। 11 अप्रैल सोमवार को देखो और बताओ, ये फ़ोन से स्कैन करके खेल खेलना होगा। 12 अप्रैल मंगलवार को बच्चों से वार्ता करें, चर्चा करें कि चीज़ों को कैसे नापा जाता है, नापने के लिए किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, घर के एक कमरे को नापने में बच्चों की मदद करें। तेरह अप्रैल को बच्चों से चर्चा करें कि ऐसे कौन कौन से त्यौहार हैं जिनको पूरे मोहल्ले, गांव साथ मिलकर मनाते हैं, सब मिलकर इन त्योहारों को कैसे मनाते हैं, कौन क्या करते हैं। चौदह अप्रैल को आज महावीर और अंबेडकर जयंती है। बच्चों से चर्चा करें कि ये कौन थे, उनकी जयंती क्यों मनाई जाती है। साथ में आज कई राज्यों के नववर्ष भी हैं, किन किन राज्यों में आज नववर्ष मनाया जाता है, जैसे असम में बिहू मनाया जाता है, इस बारे में बच्चों से बात करें। पंद्रह अप्रैल को गुड फ्राइडे है, बच्चों से बात करें कि इसे क्यों मनाते हैं, इस दिन लोग क्या-क्या करते हैं और इसके बारे में एक संक्षिप्त चर्चा करें कि किस धर्म के लोग इसको मनाते हैं, ये भी उन्हें बताएं। सोलह अप्रैल को पूर्णिमा है, बच्चों के साथ रात में चांद देखें और चर्चा करें कि चांद में क्या कोई आकृति दिख रही है। उसके बाद चांद का चित्र बनाने के लिए कहें। और सत्रह अप्रैल संडे को बच्चों को चित्र दिखाते हुए पूछें कि ये किसका चित्र है, कहाँ पर स्थित है और इसे देखने के लिए लोग क्यों जाते हैं। तो ये इस हफ्ते की गतिविधि कैलेंडर था, पूरा मैंने आपको बता दिया है। बच्चों के साथ आनंददायी शिक्षा हो सके, हमारा प्रदेश प्रेरक प्रदेश बन सके, इन्हीं उम्मीदों के साथ फिर मिलती हूँ आपसे। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।